How to fix camera problem on Zoom. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कैमरा प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं जूम ऐप पर, ठीक है। तो यदि दोस्तों यहाँ पर कैमरा ऑन नहीं हो पा रहा है या फिर जो भी प्रॉब्लम है कैमरा के रिगार्डिंग पर, ठीक है, यदि आप दोस्तों यहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम फेस करें तो आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन बताते जाऊँगा, तो आप सभी प्रोसेस को फॉलो आप जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करते और वीडियो को फटाक से शुरू करते। लेकिन दोस्तों उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कीजिएगा, ठीक है। और यदि आप दोस्तों ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके लिंक चेकआउट कीजिए। और दोस्तों यदि आपको किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग पर कंप्लेन करना है और या फिर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, कैमरा का प्रॉब्लम आने से तो आप दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए। मोबाइल रिस्टार्ट से काम होते हैं तो ठीक है, यदि नहीं होते तो दोस्तों आप जाइए प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों आप यहाँ पर टाइप कीजिए जूम क्लाउड, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन को अपडेट कीजिए, ठीक है, एप्लीकेशन को अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जाइए सेटिंग पर, ठीक है। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके ऐप्स पर जाना है। ऐप्स पर उसके बाद मैनेज ऐप, ठीक है, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सर्च करना है जूम एप्लीकेशन, ठीक है। तो स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर जाइए और जूम ऐप को जो है ओपन कर लीजिए। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर्स स्टॉप का बटन, ठीक है, इसको जो है फोर्स स्टॉप कीजिए और साथ ही साथ इसका जो डेटा है उसको क्लियर आप कीजिए, ठीक है। तो डेटा क्लियर करने के बाद आप जो है दोस्तों ऐप परमिशन पर जाइए, पूरा परमिशन को इनेबल कीजिए और साथ ही साथ आपका जो कैमरा का परमिशन है, मेन परमिशन है, इसको इनेबल करना मत भूलिए, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर बैक कीजिए और ऊपर में जाइए कैमरा पर, तो सेम प्रोसेस आपको करना है, फोर्स स्टॉप, उसके बाद क्लियर डेटा, ठीक है, ओके कर देना है क्लियर डेटा। और उसके बाद दोस्तों ऐप परमिशन पर जाना है, कंप्लीट परमिशन को अलाउ करना है। और दोस्तों आपका जो यहाँ पर जूम ऐप है उसको ओपन कीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको कुछ सेटिंग्स भी बता देता हूँ, ठीक है। तो अभी दोस्तों आप देख सकते हैं ये है दोस्तों आपका जूम इंटरफेस। अभी दोस्तों आप जब भी मीटिंग को होस्ट करते हैं तो आपका जो वीडियो ऑन है उसको क्लिक कीजिए, ठीक है। उसको क्लिक करने के बाद आप स्टार्ट मीटिंग कीजिए, आपका वीडियो चालू हो जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप ज्वाइन करते हैं तो ये बटन को दोस्तों आप बिल्कुल ऑफ मत कीजिएगा, ठीक है। बिल्कुल दोस्तों इसको आ, यानी कि आपको ऑन नहीं करना है टर्न ऑफ माय वीडियो को, तो इसको हमेशा दोस्तों ऐसे रहने देना है, ठीक है।
और आपको जाना है सेटिंग पर, उसके बाद मीटिंग, और आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एक option always turn off my video, तो इसको भी आपको नहीं करना है, ठीक है। इस सेटिंग यदि आपको इनेबल देखते हैं तो इसको ऑफ कर देने का है। तो इसको ऑफ करने के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर मोबाइल है उसको एक बार रिस्टार्ट कीजिए, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप जाके चेक कीजिए, आपका जो कैमरा का प्रॉब्लम है वो फिक्स हो चुका होगा, ठीक है। तो ये एक दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस है, आप उसको फॉलो जरूर कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यदि आपका जो प्रॉब्लम है दोबारा से आते हैं तो आप दोस्तों एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए और री इंस्टॉल करने के साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कीजिए और आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स होगा। और साथ ही साथ आप यहाँ पर एक रिपोर्ट छोड़ दीजिए, आप जाइए जूम सेटिंग पर, उसके बाद मीटिंग पर टैप कीजिए और यहाँ पर दोस्तों आपको टैप करना है अबाउट पर, ठीक है, अबाउट पर टैप करना है और रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर जाके आपको रिपोर्ट कर देना है, ठीक है। और दोस्तों इससे आपका जो प्रॉब्लम है वो 24 घंटे के अंदर पे फिक्स हो जाएगा। तो फिलहाल तो दोस्तों कैमरा का जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों बेसिक यहाँ पर आपके मोबाइल से आते हैं या फिर आपके एप्लीकेशन से आते हैं, ठीक है। तो दोनों में से दोस्तों प्रॉब्लम आते हैं तो दोनों का सॉल्यूशन करने के बाद तो दो, वो फिक्स हो जाते हैं। तो ये पूरा सॉल्यूशन आपको स्टेप बाय स्टेप करना है और आपका जो प्रॉब्लम है दोस्तों इसी सॉल्यूशन के थ्रू फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो पर इतना, आ, बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.